Hello guys, welcome to our channel maths concept academy. मेरा नाम रवि, मैं आपके लिए मैथमेटिकल कंटेंट और साथ ही साथ kvs की अपडेट लेके आता हूँ। तो जैसे कि TRANSFER प्रोसेस का स्टार्ट हो गया फेज़ टू, तो एक बहुत ज़रूरी क्वेश्चन है जो बहुत सर्कुलेट हो रहा है। हालांकि मुझसे ज़्यादा कईयों को पता है, लेकिन मैं जितना भी पता है उतना आपको बताने की कोशिश करता हूँ। और जो नए फ्रेशर है जिन्होंने ज्वाइन किया किया है इस बार, उनके लिए भी काम का आएगा। जैसे कि आप लोगों को पता है कि 2021 में TRANSFER हुए थे। 2021 में जो हार्ड स्टेशन पहुंच गया, 21 में अक्टूबर में TRANSFER आए थे, तो हार्ड स्टेशन पहुंच गया, तो उसे यही डाउट हो रहा है कि क्या वो 2024 वाले में एलिजिबल होगा। 2024 वाले में एलिजिबल होने के लिए उसके चार, ओ सॉरी, तीन साल हार्ड स्टेशन में होने चाहिए। तो वो तीन साल जब ही हो पाएंगे जब 21 से 22 वाला सेशन काउंट होगा। अब 2023 की TRANSFER पॉलिसी में क्या था? 2023 की TRANSFER पॉलिसी में 2021 वाला एक पॉइंट यूज़ हो रहा था, जिसमें ये लिखा था कि जिसने अगर अपने ज्वाइनिंग टाइम के अंदर ज्वाइन करा उसका वो ईयर काउंट होगा। फॉर एग्जांपल, अगर अक्टूबर 2021 में किसी ने ज्वाइन करा hard station within joining time, तो उसका 2021 काउंट होगा। मतलब इस तरीके से उसका जो हार्ड स्टेशन टेन्योर है इस 2024 के TRANSFER पॉलिसी में और TRANSFER प्रोसेस में कंप्लीट हो गया। ठीक है। अब 2023 में जो 2024 में जो TRANSFER आए हैं उसमें जो पॉलिसी है वो 2023 की रह रही है। तो अब हमारा तो एनालिसिस ये कह रहा है और कैलकुलेशन ये कह रहा है कि 2021 वालों का वो ईयर काउंट होगा, क्योंकि अगर ये मेरा एनालिसिस कह रहा है, ठीक है ना, क्योंकि 2021 में अगर काउंट नहीं करेंगे तो 19 वाले 23 में जा चुके हैं। तो ये TRANSFER प्रोसेस सिर्फ और सिर्फ 2021 वाले जो हार्ड स्टेशन पहुंच गए थे या फिर 2019 से पहले या 2019 वाले जो सॉफ्ट स्टेशन में बैठे, क्योंकि 2019 वालों के 5 साल हो जाएंगे और 2021 वालों के 3 साल हार्ड स्टेशन में। तो यही हमें लग रहा है, बाकी देखिए क्या होता है। लेकिन मैं अपनी तरफ से 100% श्योर हूँ कि 2021 अक्टूबर में जिन्होंने ज्वाइन किया उन्हें मौका मिलेगा। धन्यवाद।